कर रहा है, जो जांच एजेंसी है वो ईमानदारी से भ्रष्टाचारियों को कानून के तहत कार्रवाई करती हैं। दूसरी तरफ कट्टर बेईमान और अराजक अपराध पार्टी ना संविधान का सम्मान करती है, ना न्यायालय का सम्मान करती है, ना जनता का सम्मान करती है और ना कानून का सम्मान करती है। जो फैसला अभी-अभी न्यायालय ने पारित किया है उसमें एक्यूज्ड नंबर 1 आबकारी घोटाला, शराब घोटाला को सीबीआई कस्टडी में 4 मार्च तक के लिए दिया गया है। यह आदेश मौखिक तौर पे तो कोर्ट में सुनाया गया है, जैसा चैनल्स बता रहे हैं। पूरा आदेश आएगा तो इसका अध्ययन भी किया जाएगा। और विधिक तौर पे जो मेरी समझ है, मैं समझता हूं ये बड़ा ही अहम फैसला है। सबसे पहले तो जो ओछी घटिया अराजकतापूर्ण राजनीति कल से कट्टर बेईमान लोग अरविंद केजरीवाल के निशाने पर, इशारे पर जो कर रहे हैं, उसको उजागर करना बहुत जरूरी है। देखिए, सबसे पहले तो हर कोई ये बात जानता है, उप मुख्यमंत्री कई विभाग के मंत्री हैं। ये जो घोटाला इन्होंने किया है, ये घोटाला आबकारी नीति को लेके है, शराब नीति को लेकर है, शराब नीति। और किस तरह की नौटंकी की जा रही है कल से, ऐसा लगता है कि अरविंद केजरीवाल ने कसम संविधान के ऊपर हाथ रख के ये ली कि संविधान को तार-तार करूंगा। सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा, अरविंद केजरीवाल जी, पापी आपको भी पता है कि एक्यूज नंबर 1 कट्टर बेईमान है और आज ये आदेश आने के बाद ये बात सिद्ध हो गई है कि न्यायालय ने भी पाया है CBI accused number 1 manish sisodia को शराब नीति घोटाले में अपनी कस्टडी में ले, जिससे कि पूर्ण रूप से विवेचना हो सके, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए, या ये कहें दूध का दूध और शराब की शराब हो जाए। जो मुख्य बिंदु मैं आपके समक्ष उठाऊंगा इस पे ध्यान दीजिएगा। और यह भी हमें पता है कि जनता की आवाज बन के भारतीय जनता पार्टी जब बड़े प्रखरता से यह मुद्दा उठाती है, किसी भी सवाल का उत्तर नहीं देंगे अरविंद केजरीवाल, लेकिन फिर भी देश की जनता को यह जानने का हक है। यह लड़ाई विचारधाराओं की लड़ाई है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी, करोड़ों नागरिक जो संविधान, न्यायालय, कानून में अपनी आस्था रखते हैं, दूसरी तरफ वो भ्रष्टाचारी नेता जो केवल कानून तोड़ना जानते हैं, चाहे वो शराब घोटाले में ऐसी नीति लाना कि अरविंद केजरीवाल की तिजोरी जनता के रुपए से भरे, चाहे वो कानून को तब तोड़ना कि एक आरोपी जिसको जो जांच एजेंसी है, मैं आपसे साझा करना चाहूंगा, उसका दायित्व है कि 24 घंटे के अंदर न्यायालय में किसी भी व्यक्ति को जब गिरफ्तार किया जाता है तो न्यायालय में पेश करना होता है। यह हमारे देश का कानून है। पहले तो ढोंग और नौटंकी करी जाती है। आप जाते हैं राजघाट, हम सबके आदर्श महात्मा गांधी जी, और वहां जा कौन रहा है? एक उप मुख्यमंत्री जो एक्यूज नंबर 1 है, जो एक बड़ा शराब का घोटाला करता है। इसके बाद कुछ लोगों को ऐसा प्रतीत होता है संख्या देख के कि उसी काले धन की कमाई से उनको बुलाया जाता है, रुपया दे के प्रदर्शन करो। वो लोग भी जान जाते हैं कि ये कट्टर बेईमान हैं, संख्या नहीं जुटा पाते हैं, लेकिन संदेश ये देते हैं कि जांच एजेंसी को अपना दायित्व निभाने से हम रोकेंगे। तीसरा, जब ये आप करते हैं तो ये बताना आवश्यक है, this amounts to obstructing the process of administering justice, which amounts to contempt of court. It also amounts to an offense under the Indian Penal Code, where you are obstructing a public servant.